question in this video we are going to learn stacks number so यहां पर हम बच्वो लर्न करेंगे stacks number for stacks number and rule of boron hydride boron hydride के लिए stacks number क्या होता है उसको यहां पर हम देखने वाले है boron hydride के लिए देखने वाले हैं बच्वो इस tax number इस tax number हम कहते कि सही है इस tax rule कहें इस tax number rule for boron hydride तो बच्वो थोड़ो सब boron hydride के बारें ब्रीफिरी देख लेते हैं यहां पर फिर आगे बढ़ते हैं कि इस tax number किस तरह से calculate करते हैं और इस tax number होता गया है तो boron hydride क्लास ओप लेक्टान डेफिसेंट कंपोर्ण तो बच्वो जैसे कि हम जानते हैं कि boron hydride के हैं इलेक्टान डेफिसेंट कंपोर्ण है जैसे कि कहीं से अपने इट एलेक्टान पुरा करना चाहेंगे जुगाडबाजी से और इसलिए जुगाडबाजी की चकर में यहां पर जो यूजल बॉंड नाउगर के क्या रहें ता अन्यूजल बॉंड रहेंगे उसको हम नीचे देखेंगे किस तरह से यह बॉंड का सेक्सस बना रहें एंड फोंड केज़ एंड क्लस्टर्स का फॉर्मेशन इंच में होता है दे लेक्टान डैफिशेंट बीएच थी इस इसमालेस्ट सिंपलेस्ट बोरोन आइड एड सबसे छोटा जो है सिंपलेस्ट बोरोन हाइड के भी एचित रिये विच एग्जिस्ट बीच रोबीटू सिक्स कंटेंस बुरीजिंग भी विया कहते हम भी वी एच बॉंस वाइड डिफ्रेंट तो दो सो ऑगार्वन हाईडए डेस नौर्मल रॉंस से डिफ्रेंट है किस तरह से बचो डिफ्रेंट है यह बिएच बिच्बॉंस क्योंकि यह बच्छों के वहां यहां पर इस तरह से नहीं है कि यहां पर इस तरह से ही यह थी सेंटर जुड़े हुए यहां पर इस तरह से दूसरे में वेकंट और्बिटल है इसके साथ और लेप करता है और इस तरह सा ब्रिज्ड जो है भी एच्वी बॉर्मिशन की प्रमिशन करता है इस तरह के बहुत सारे बॉंड्स हैं यहां पर जो टाइप ओ बॉंड्स हम देखेंगे जो कि यहां अन्यूजवल है नॉर्मल बॉंड का प्रमिशन नहीं होता है इस नॉर्मल बॉंड्स में है जैसे कि यह आउटर्मॉस प्रमिशन है लेगन यहां पर कुछ अन्यूजवल बॉंडिंग हमें देखने को बॉर्मं क्लस्टर में देखने को मिलती है तो बच्वों जो बॉर्मॉर्ण हैं और इक यह ते साइंटिस्ट थे लिपad और ऐयुज इसट के और यहां पर जो लेटर्द को बॉर्म div बोरोन हाइडाइड के अंदर किस तरह के बॉंस हैं उनको यह इंडिकेट करते हैं जो कि हम नीचे देखने वाले हैं तो पहले देखते हैं बच्छों किस तरह के बॉंस होते हैं एक तो यहां पर होते हैं भी एच टर्मिनल बॉंस होते हैं जैसे कि हम इसमें देख सकते हैं भ दो जो कि आउट साइड टर्मिनल वोंस इंको बोल रहा है बाहर के साइठ को निकले वही नोरौड है बोल इब देनागों, यहाँ पर इसको इंडिकेट के, कितने नंबरस में होगे इसको इंडिकेट के, तो आपको ध्यान रख लेना, एस तो इस तरह से से याद के लेना, आप देख सोब्के हो यह भी इस तरह से बना लू एस, तो S के डिनोट कर रहा है बच्छो B H B, जो कैसा रहता, 3 center 2 electron birrzing, B H B bonds होता है, तो birrzing B H B bonds कितने नमबर में होंगे, तो उसके लिए letter जो indicate करा, जो labeling की गई है, तो क्या की गई है, S की गई है, S का किस तरह से सहा होगी हो, तो memorize कर जाएगा, कितने नमबर हो, B H B bonds है, उसको indicate की सके गया, S किया गया, और बचोई, यहाँ दूसरा, unusual bond इसी तरह से, 3 center 2 electron bond होगा, जिसे labeled किया गया, T C, तो यहाँ पर गया, boron, boron भी इस तरह से, 3 center, 1, 2, 3, आपस में overlap करके, उनके orbital, 3 center 2 electron bonds बना रहे हैं, और इसके जो labeling की कहीए, इसको क्या गया, T हो लगया, यहाँ पर इस तरह से, 3 borons, 1, 2, 3, तो यहाँ पर बैचो, ESP का orbital, इसका और electron के बल्ट होगी है, इनके बेच में, तो 3 center 2 electron से ही attach हो रहे हैं, तो इसको क्या बोल रहे हैं, 3 center 2 electron बोल रहे हैं, जो की borohidite के अंदर हमें, इस तरह का बोल्ट देखने को मिलता है, जैसे की बचो, ESP के अंदर हम देख सकते हैं, यहाँ पर जो है, तीन borons, आपस में overlap कर रहे हैं, यहाँ पर तुछ carbon है, इस तरह सा नहीं है, क्याली इनके orbitals जो हैं, आपस में तीनों overlap कर रहे हैं, और इसके बीच में क्या क्या किवल दो 11th तांस है, उसको indicate किया हुआ है, तो इसको बोलते हम बचो B, BB bond, same, इसी तरह का बचो open bonds, यह भी है, इसे cross, different way में यह दिखाय हुआ है, BB, इस तरह से हम कहते है, BB, और तीसरा B, in के साथ में, इस तरह से चुड़ा हुआ है, BB open, तो B3 units कितनी है, उसको denote किया गया, बैच ओ, T से, इस तरह BHB कितनी है, उसको denote किया गया, S, next direct BB bonds होगा, जो simple bonds है, जैसे कि इस compound में BB bonds हम देख सकते हैं, तो इसको indicate किया गया, Y से, इस टेक्स नंबर यहां पर इस compound का लिखा हुआ है 4012, इसका मतलब S4 है, S4 है मतलब इस तरह के वोंस, कौन से फोर्स होगे, BHB1, BHB2, BHB3 और BHB4, तो इस compound के अंदर के, S4 मतलब BHB वोंस, तो कितने इस compound में हो चार है, तो यहां पर चार है, T, T4 था बच्चो, इस तरह का वो be, तीन भी हापस मोगल है, तो इस तरह का नहीं है, इस compound के अंदर इस टीक है, 0 है, ठीक है, और Y4 गया है वाच्चो, B, वोंस कितने हैं, तो B, वोंस इसमें देखने को मिला है, डारेक्ट B, वी अटैस्ट है, वो कितना है, वन है, तो इसका 1 को लगा है, और X मतलब जो है, नीचे हम देखेंगे, X level किसको किया गया है बचो, the boron atom has another VH bone in addition to terminal, terminal के साथ में अगर इस तरह का है, तो इस X से denote किया गया है बचो, इसको इसलिए याद रह सकता है, इस तरह सा X की है, इस तरह का जो रहेगा, boron से HH, तो ये कितने numbers में हैं, जैसे कि डाइबोरिन का structure number के इतना है बचो, 2002, 2002 है, X यहाँ पर 2, मरलब 2 BH2 units है, इसके इसके इंदर 2 BH2 units है, S 2 BHB units है, BHB, बाकि T type के bond नहीं हैं और Y type के bond नहीं हैं, तो जीरो जीरो हैं, इस तरह सबचो, S, T, Y, X को यहाँ पर denote किया गया है, यह दिखाएगा किस type की bonding है, तो आगे इसको निकालते किस तरह उसको देखते हैं, लेकिन आपको यह bond याद होना है नीचे यह पहले तो, फिर आगे बढ़ने से पहले है, S बोला गया है, किस तरह के bond को, बिर इस टाइप के bond को बतलो, B, H, B bond को जो है, S से indicator किया गया है, इसको S बोला गया BHB को और BBB को BBB को किसे denote गया गया T से denote गया BBB है तो T से denote गया BHB है तो किसे denote गया S से denote किया और BB डारेक्ट बोलने तो उसको Y से denote किया खाली 2 है तो Y से denote गया BBB है तो T से denote किया गया उसको और BH2 जो units है BH2 ये एक्स की तरह ही लग रही कितनी भी एच टू यूनिर्स हैं तो उसको किस से डिनोट किया गया एक्स से डिनोट किया गया है जैसे कि बच्छो डाइब और इन में हमने देखा डाइब और इन का जो स्टाक्ष नंबर है स्टि यॉइएक्स तो इतना two thousand two है एस इसकल टू टी इसकल टू जिरो टाइब ओन है वाई टाइब के भी बहुँद नहीं यॉइए एक्स तो है एक्स टाइप प़्ाइड सब्सक्तारा करते हैं उनकी रिलेस्टेंस यहांपर हम देखते हैं किस तरह साम यां करते हैं पहले छो यहla है बरॉन हाईडाइट का उसको इस फोर्म में लिखा यह P और Q की फॉम है, तो BH उनिट्स कितनी है, उनको P बोल दिया है, और extra जो H उनको क्या बोल दिया है, Q बोल दिया है, BPH P प्लस Q, तो यहाँ पर इस फॉम में उसको हाइड्रोवोरेन को हम रखेंगे, जैसे कि B4H रेंगो किस तरह लेकिले, बोल दिया है, तो P कितना हो गया, यहाँ पर 4 हो गया, और Q क्या हो गया, एक्सरा जो हाइड्रोजन बचे हो, Q हो गया, और यह P और Q रिलेट है, यहाँ पर जो पी रहेगा, जितनी BPH unit होंगे, वह है, इक्वल किसके S टाइप के बोन, प्लस T टाइप के बोन, S टाइप के बोन मनलब, इस तरह BPH यह आले, और T टाइप के बोन मनलब, टरफल B जो अर्कनेक्टेड है, उसके सम के बराबर है, और Q, जो X टा, Q, H है, वो किसके बोन हो रहा है, S टाइप के बोन, नमबर वो बोन, और प्लस X, X के अधा बच्चों, कितनी BH2 units हैं, उनके एक बोल है, Y, क्या मेनिंग था, मालब कितनी numbers of BB bonds है, वो किसके हाप S minus X के एक बोल है, और जो हमारे types of bonds हैं, वो negative में तो हो नहीं स X को हम considerate नहीं करते हैं, और जो S की value है, वो जो S की value यहाँ पर जो Q extra hydrogens है, वो वहाँ से QY2 तक vary करते हैं, मतलब यह हैं, कि अगर Q हमारा कहीं पर 4 है, तो S की value जो कितनी possible value हो सकती हैं, उसका आधा, कितना होगा, 2, 3, 4, मतलब कहा से कहा vary करते हैं, जो Q number होगा, उसके P और Q उसके molecule formula से पता ही चल जाता है, बच्चो, P Q हमें पता हैं, और इस तरह से हम, हमारा S भी पता चल जाता है, क्योंकि वहाँ से उस रिंस तक vary करते हैं, तो S की अलग अलग values के लिए, हम S की value, T की value, S की value, X की value निकाल सकते हैं, जो कि हम आगे देखने वाले हैं, तो प तो यहाँ पर अगर फर्ष रिक्वेशन देखोगे, P हमें पता चल गया है, molecule formula से, और S की value, Q से पता चल जाते हैं, Q और उसके आधे तक तो हमारा S भी अलग-अलग value होगी, जैसे S 2 है, पहले सब से चोटी, तो S 2 के लिए हम P की value find कर सकते हैं, इसी तरह Q हमें पता है, क्य और S यहाँ से पहली value के लिए हम निकाल रहे हैं, तो S भी अता तो उसके लिए हम X निकाल सकते हैं, और जो हमें S और X पता है, तो Y भी हम find कर सकते हैं, तो इस तरह से हमारा, जो है, Stacks formula आजाएगा, S भी पता होगा, T पता होगा, Y और X पता होगा, उनकी एक्टेविल बन गया और Q is equal to 4 हो गया, step second गया होता है बच्छो, step second होता, find the value, x की possible values लिखना, जो की value कहां से कहां तक vary करती है, Q से और Q हाप तक, और Q यहां उपर बोली कर खार्मली से हमें पता चल गया था, तो different different s की value, possible value लिख लिख लिए जाते हैं, और उपर वाले relation use करके, ty और x की value निकाली जाती है, जैसे कि हम नीचे जान देखने वाले हैं बच्छो, और next फिर उसका topological structure बना दे जाते हैं, जैसे कि हम यहां पर example ले रहे हैं बच्छो, B3H9 का एक example लें, यहां पर B3H9, तो first step हो गए, इसको इस form में लिखना, तो यहां से हमें P और Q का पता चल गया, P कितना है बच्छो, 3 और Q is 6, तो उसके बाद step second आता है, s की value जाना, s की value बच्छो कहां से कहां तक vary करती है, तो for, इनके बीच में बच्छो relation की 3 equations है, जिससे हमें क्या find करना, s की value, t की value, so stacks y की value और x की value find करना हमारा purpose है, इन relations के द्वारा, तो हमने इस formula के लिए देखा, s की value कितनी 3, 4, 5, 6 possible है, तो एक table बनाएंगे, जिसमें हम क्या करेंगे, s की possible values को लिख देंगे, यह value possible है, q से q, q से, q is equal to 6 आगया, कहां तक q, आप तक possible है, अब s की 3 values के लिए, हमने क्या value पकल लिए, s की 3 value के लिए, बागी value find out करेंगे, t की, y की और x की, जो यह relations है, इनके throw, s is equal to 3 के लिए, तो बच्छो p हमें पताईए, p कितना है, बच्छो 3, इस पार equations में value put करें, s is equal to 3 के s कितना है, 3, तो t की value की आगई, यहां से 0 आगई, t की value, t की value बच्छो यहां पर लिख देंगे, stacks इस तरह से इस row में लिखा है, s की आपो से value यहां पर लिख दिये, t की value इस relation से find out करके, हमने यहां पर लिख दी 0 आई, फिन next to find करते हैं बच्छों, जो x की value find करें, तो हम x की value कितनी आगई, यहां पर 3 value यहां पर आगई, यहां से हमने इस टेबल में 3 की value निकाल रही हम पाइंड करना है y की value, y क कीई, relation कि हाप s minus x, तो S-X, तो S कितना है बच्चो यहां पर 3, Y कि वैलियो कितना है, हाँ, S कितना है बच्चो 3 के लिए हम निकाल रहे हैं, तो यह कितना है, 3 है, माइनस x की value भी 3 है x की value पहले निकाल चुके है तो कितना आगे 0 हो गए तो इस तरह सा हमारी y की value भी 0 आगे 3, 0, 0, 3 अब next s की value 4 पकड़ेंगे हम s is equal to 4 और यह उपर relation में उनको रख रख करके further t t की value y की value और x की value same way में निकालेंगे तो और एक table यहाँ पर बूटी हो जाएगी तो यहाँ पर हम देख रहा है जैसा कि उपर हमने बात ही की थी negative value आ रहे है तो negative value का meaning नहीं होता तो b3 h9 के लिए जो हमारा stack number हो गया जो positive numbers है cable वही हो गया क्या हो गया यह वाली value is positive है तो हमारा stack number यह हो गया b3 h9 के लिए फिरका हमें इसकी bonding करना तो इसका the set हो फिस tax number क्या हो गया 3003 हो गया b3 h9 के लिए इसका मदलब क्या है s type के bond इसमें 3 है t type के bond 0 है y type के bond 0 है tax x तो इसका मदलब यह है कि इस compound को किस तरह चा बनाना है कि इसके अंदर 3 bh इस तरह की units है three units इस तरह की है और इसके अंदर 3 इस तरह के bonds है और total molecular formula इसका b3 h9 है तो हमको यह चीज़ फिट करके इस के structure बनाने है हमें टी टाइप के bonds नहीं बनाने टी टाइप के मतलब कोई भी linkage इस तरह के बी भी इस तरह के लिंगेज हमें नहीं बनानी है और डारेक्ट बी बन आपस में connector नहीं करना है तो क्योंकि इन में इस टेक्स नंबर क्या है 002 यहां पर इनको फिट किया गया इस इस texture में बचा यहां पर हम देख सकते हैं है S के 3 हैं मतलब यहां पर number 1 bond, BHB 2 bond, 3 bond, S type के bonds कितने 3 हैं, और X type के bonds कितने हैं, BHB 2 unit कितने हैं, यहां पर 3 बनाए गए हैं ना तो D type की बनाएगा और Y type को बनाएगा तो इसका final structure क्या होगा बचो यह होगा सिंगलर में एक ग्जम्पल से ओर हम देखते हैं कि इस tax नमर को पिस तरह से find करते हैं अब नेक्स्ट एग्जाम्पल लेज़ा बच्छोस अगर हम तो पहले S की value 3 पकड़ेंगे और इन relations को use करते हुए 3 के लिए 1 आया, Y 0 आया, X 3 आया, जैसे की ओपन निकाला है उसी तरह से, फिर S is equal to 4 के लिए निकालेंगे तो यह value जाएंगे, तो यहाँ पर जो यह value तो close out हो गए, क्योंकि यहाँ पर value जाए, निकेटिव, दो possible values यहाँ पर रहे हैं, तो इसके B4, H 10 के 2 possible जो है, structure number हो सकते हैं, 2 possible structure number यहाँ पर होए, 3103 और 4012, तो इनको देखते होए बचो, 4012 और 3103 के लिए possible structure होए, क्योंकि यहाँ पर बचो, 4S type के bounds हमने बनाएं, यह VH, इस तरह VH, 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 और Y, VH2 unit और VH2 unit रहे हैं यहाँ पर, और BB unit कितनी हैं, एक BB unit है, तो इस तरह सा 4012 structure number वहाँ उपर से फायंड किया गया है, तो बचो, जो structure ज़्यादा symmetrical है, तो यहाँ पर preference कों से बाले structure को दिया गया है, बचो, better structure कों से यह है, इनमें, जो ज़्यादा symmetrical structure होगी, यह structure ज़्यादा symmetrical है, तो B4 की empirical rules है, इसके कों से बाले को preference दिया जाएगा, तो 4012 जो है, इसकी structure number है, 4102 इसका structure number होगा, possible topography, topological structure 4012 is favored as it is symmetrical, क्योंकि एक एक ऐसे symmetrical structure है, तो इसको favor किया गया है, यह structure जिसकी है, जिसका structure number क्या है, बचो, 401 होए, तो इस तरह से बचो structure number को निकला जा सकता है, आप try करो, B3H7 का, इसको इस form में लिखेंगे, S की value, Q6, QI2 तक लिखेंगे, फिर a table बनाएंगे, और उनमें फिर रहेगा कि किस को preference दिया गया है, तो यहाँ पर बचो नीचे, बचो नीचे टेवल, देखते हैं, टेवल में हमने, जिसकी बचो, close of variance जो है, जिसकी close of variance कहां से start और V5H52 negative, V6H2 negative, तो इनके structure number क्या है, बचो, उपर हमने इस, देखाए, खाली इसमें जो है, इस तरह के bonds तो होते हैं नहीं, बचो, किस किस तरह के bonds है, इसमें 3 बचो T-type के bonds है, और 3 Y-type के bonds है, इसके अंदर close होगे, टेवल में सही है, जैसे इसके next member में हम जा रहे है, तो काली T की value change हो रही है, यहाँ पर 4 होगे, next member में 5 होगे, B8H2 negative में कितने होगे, 6 होगे, 7 होगे, 8 होगे, 9 होगे, 10 होगे, और Y-type के bonds कितने रहे हैं, बच्छो, यहाँ पर 3-3 Y-type के bonds रहे हैं, Y-type के bonds कितने हैं, बच्छो, constant है, यहाँ पर 3-3 है, इसके अंदर, और S-type के bonds जो है, 00 हैं, तो इसका अंदर close हो के अंदर कोई भी इस तरह का bridge molecule, bridge bond ही इन में नहीं है, नहीं close or structure में इस तरह के bonds देखने को आपको मिलेंगी, नहीं इस तरह के वे देखने को मिलेंगी, खाली उसके अंदर के हैं, boron boron से attached bonds हैं, इस तरह के boron bonds हमें close or में देखने को मिल रहे हैं, ठीक हैं, और यहाँ फिर Y-type के bonds देखने को बन रहे हैं, य टाइप के बॉन्ट होगे मालब बीडी इस तरह के बॉन्ट देखने को मैं लेंगे और बाकी एस टाइप पे वोण नहीं है और ऑर च्छों एक्स टाइप बॉन्ट नहीं है और यहां पर वाई टाइप के बोंस हैं बीवी बोंस है कितने टू यूनिट्स मिलेंगी इस तरह बागे टी की वैलियू जो है यहां से जीरो से वान टो ट्री पो फाइफ सिक्स इस तरह से चेंज हो रहें तो टेबल के अकोर्डिंग मलब यहां से याल रखना इसी है कि इस से तो ईजी है कि किस तरह से है इसमे णूमर लिखा जाता है और यह मप्रेम करने कstory है है यह definition का टैक्स नंबर पर जोब तो बसीक्राइस्ट बनानी में किस तरह साथिसेक्चर प्रिदिकожет करनी में हैं फोले किस तरह साथिग्सटै तन कर सिजार निक्ट सी किए शाए